तो गूगल Play Store सभी के फ़ोन में दिया होता है और आप लोग यही सोचते हैं कि गूगल Play Store से सिर्फ एप्लीकेशन गेम वगैरह डाउनलोड करना होता है, लेकिन दोस्तों आप ये नहीं जानते कि Play Store के सिर्फ एक मिस्टेक से आपका पूरा बैंक अकाउंट खाली हो सकता है। Play Store के सिर्फ एक मिस्टेक से आपका पूरा फ़ोन हैक हो सकता है। आप क्या सर्च करते हो कोई भी देख सकता है, आपकी प्राइवेसी लीक हो, सक, हो सकता है सिर्फ एक मिस्टेक से। यानी कि Play Store के अंदर कई ऐसे Hidden Setting दिए होते हैं जिसके बारे में दोस्तों आप नहीं जानोगे, कभी भी ये सारी चीज़ें आपके साथ हो सकती है। समझ रहे हो? ये Play Store सिर्फ एप्लीकेशन गेम वगैरह डाउनलोड करने के लिए नहीं है, इसके साथ साथ ये आपके फ़ोन के पूरे प्राइवेसी को भी हैंडल करता है। इसीलिए इस वीडियो के अंदर मैं Play Store की पांच ऐसी खतरनाक सेटिंग बताने जा रहा हूं जिसके बारे में आपको जानना बेहद ज़रूरी है। अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज करते हो और आपके फ़ोन के अंदर गूगल Play Store है तो, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। ये वीडियो दोस्तों आपके ज़िंदगी बदल देगी, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उसके लिए इस वीडियो को इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों, मैं गूगल Play Store के सभी टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में बता देता हूं या सेटिंग्स के बारे में बता देता हूं जिसे आप जिसे आपके फ़ोन में करना बेहद ज़रूरी है। अगर आप आपके फ़ोन में गूगल Play Store दिया हुआ है तो ठीक है, ये सभी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। सभी लोगों को इसके बारे में जानना है, ठीक है। और इसी इस वीडियो को जितना हो सके अपने फैमिली मेंबर के साथ शेयर करना ताकि इसके बारे में पता चल जाए। तो सबसे पहला काम करना है गूगल Play Store को आपको ओपन कर लेना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे गूगल Play Store को आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे जो प्रोफाइल लोगो है इस पर क्लिक करना है, ठीक है। जब आप प्रोफाइल लोगो को क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे हम आपको फर्स्ट सेटिंग के बारे में बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट सेटिंग आपको क्या करना है ध्यान से देखिएगा। यहाँ जो सेटिंग है सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है अबाउट, अबाउट पे क्लिक करना है। जैसे अबाउट पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपका जो ये फ़ोन है आपको ये पता करना है कि हमारा फ़ोन जो है ये ओरिजिनल है कि नहीं, इसके अंदर जो पार्ट्स लगा है हुआ है, सामान लगा हुआ है, ये ओरिजिनल है कि नहीं हमारा फ़ोन। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है प्ले प्रोटेक्ट सर्टिफाइड, यानी प्ले प्रोटेक्ट सर्टिफाइड। यहाँ पे लिखा हुआ है डिवाइस is certified, यानी कि अगर डिवाइस is certified लिखा हुआ है तो ठीक है आपका फ़ोन। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है डिवाइस is not certified तो आपके फ़ोन के अंदर कुछ ना कुछ सामान गड़बड़ है, ठीक है। तो आप जाकर तुरंत सर्विस सेंटर में आप इसे बोलेंगे कि हमारा डिवाइस is Is certified करके दीजिए, नोट सर्टिफाइड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये फर्स्ट सेटिंग आपको कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक चले जाना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे Play Store के ऊपर कुछ भी चीज़ यहाँ पे सर्च करते हो, ठीक है, जैसे कुछ भी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन का नाम, कोई भी गेम सर्च करते हो, तो आपका चोरी क्या होता है दोस्तों, कुछ कोई भी अगर आपके मम्मी पापा या कभी भी आपके घर के कोई सदस्य लेंगे, फ्रेंड लेंगे, तो आपका चोरी पकड़ी जाएगी। क्या चोरी की आपने क्या क्या यहाँ पे सर्च किया है, ठीक है दोस्तों। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, इस Play Store वाले जो लोगो है, प्रोफाइल लोगो, इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है जनरल सेटिंग का, तो यहाँ जनरल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों, आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एक सेटिंग है अकाउंट एंड डिवाइस प्रीफरेंस, यहाँ पे लिखा अकाउंट कंट्री, यहाँ हिस्ट्री, इस पे आपको हिस्ट्री वाले सेटिंग पे क्लिक करना हुआ है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री। आपने जो जो वहाँ पे सर्च किया है Play Store के ऊपर, गूगल Play Store के ऊपर जो जो सर्च किए हैं दोस्तों, तो यहाँ पे क्लियर डिवाइस सर्च हिस्ट्री के अंदर वो चीज़ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लियर हिस्ट्री कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लियर हिस्ट्री कर देंगे तो आप जो भी वहाँ पे सर्च की हो दोस्तों, वो सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, खत्म होगा हो जाएगा। किसी को आपको पता नहीं चलेगा कि आपने Play Store के ऊपर क्या क्या सर्च किया था, ना आपके मम्मी पापा को ना आपको फ्रेंड को। नहीं तो आप कोई भी गेम ऐसे लोड करते हो और मम्मी पापा को पता चल रहा है तो डांट सुनने को मिलता है। तो आप यहाँ से मतलब क्लियर हिस्ट्री कर सकते हैं। यहाँ पे ये दो नंबर का सेटिंग था, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपको बैक चले जाना है, ठीक है, बैक चले जाना। उसके बाद दोस्तों यहाँ प्रोफाइल लोगो है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। वापस से जब प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करोगे दोस्तों, यहाँ जो सेटिंग का ऑप्शन है, सेटिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है ऑथेंटिकेशन। यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन, यहाँ पे लिखा हुआ है फिंगरप्रिंट लिखा हुआ है। अगर आपके घर में बच्चे हैं तो यही वाला सेटिंग को ऑन कर दीजिए और यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट वाला जो है, यहाँ पे जिस जीमेल पे आपको लगाना है, यहाँ पासवर्ड क्रिएट कर देना है। फिंगरप्रिंट में जो पासवर्ड लगा है वो पासवर्ड को यहाँ पे लग, डाल कर यहाँ पे ओके कर देना है, जिससे आपका बच्चा कभी भी, अगर आपके घर के बच्चा है और कोई भी गेम खेलता है, अगर चाहेगा कि आपके मतलब कोई भी गूगल पे या पे फोन से पैसा उसमें डालना, इन्वेस्ट करना, तो वो नहीं डाल सकता है, क्योंकि आपके बिना फिंगरप्रिंट और पासवर्ड का वो आपका काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे आपको ये सेटिंग को कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है फैमिली, यहाँ पे लिखा हुआ है ना फैमिली, पैर, यहाँ पे लिखा हुआ है पैर, तो आप यहाँ पे आप खुद से आप यहाँ से पढ़ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये आपका तीन नंबर का सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम आपको चार नंबर का जो सेटिंग बता रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है नेटवर्क प्रीफरेंस। तो यहाँ पे होता क्या है ना दोस्तों, नेटवर्क प्रीफरेंस के अंदर आएंगे तो यहाँ पे तीन सेटिंग आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आप पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस, यहाँ पे ऑटो प्ले ऐप्स, यहाँ पे लिखा हुआ देखिए ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस, इस पे जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रहता है ओवर एनी नेटवर्क पे, तो आपको अस्मी एवरी टाइम पे कर, क्योंकि अगर दोस्तों ओवर एनी नेटवर्क पर रहेगा तो कोई भी आपके फ़ोन के अंदर नोटिफिकेशन आएगा तो ऑटोमेटिक आपका फ़ोन क्या होगा ना कि उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेगा, इंस्टॉल कर, जिससे आपके फ़ोन की बैटरी और इंटरनेट दोगुने तेजी से खत्म हो जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अक्समी एवरी टाइम पे कर लेना है, ठीक है, यहाँ से बैक जाओ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऑटो अपडेट्स ऐप होता क्या है ना दोस्तों, अगर आप ओवर एनी नेटवर्क पर रखते हो तो आपके फ़ोन के अंदर हर एक दिन हम सबके फ़ोन के अंदर दो चार एप्लीकेशन का अपडेट आते रहता है। फ़ोन आपका परमिशन भी आपसे नहीं लेगा और आप एप्लीकेशन को अपडेट कर देगा, जिससे आपका फ़ोन का बैटरी और इंटरनेट खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ये सेटिंग करना है, डोंट ऑटो अपडेट्स ऐप पे रखना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा है ऑटो प्ले वीडियो। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों कि जब आप Play Store को ओपन करते हो तो वहाँ पे कोई भी वीडियो प्ले हो जाता है, कोई भी गेम प्ले हो जाता है। तो आपका जब ये सेटिंग रहता है ना auto play video at any time पे, तो वहाँ पे कोई भी Play Store ओपन करोगे तो कोई भी वीडियो प्ले हो जाता है, कोई भी गेम प्ले, जिससे आपके फ़ोन का बैटरी और इंटरनेट खत्म होता है। तो आपको यहाँ पे डोंट ऑटो प्ले वीडियो पे रखना है, ठीक है, और यहाँ पे ओके कर देना है। यहाँ पे ये आपका तीन नंबर का सेटिंग था, ठीक है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। उसके बाद आपको यहाँ से बैक जाना है, ठीक है, और उसके बाद जो भी प्रोफाइल होगा इस पर क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों। जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे लिखिए लिखा हुआ है एक सेटिंग प्ले प्रोटेक्ट का, इस पे आप क्लिक करना है। जैसे आप प्ले प्रोटेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो ये सीन देख रहे हैं ना, ये हमारा जो हरा साइन देख रहे हैं, ये हरा सीन, हरा साइन जो लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है नो हार्मफुल ऐप्स फंड, यहाँ पे स्कैन लिखा हुआ, तो आपको यहाँ पे स्कैन करके देखना है कि कहीं हमारे फ़ोन के अंदर कोई ऐसा एप्लीकेशन तो हार्मफुल नहीं है जो आपके फ़ोन को हैक मतलब हैक कर सकता है, आपके प्राइवेसी को मतलब लीक कर सकता है। तो यहाँ पे आप स्कैन करेंगे तो ये हमारा गूगल जो गूगल Play Store जो है, ये हमारा नो हार्मफुल ऐप फंड है। अगर कोई ख़राब एप्लीकेशन भी होगा आपके फ़ोन के अंदर, गलत एप्लीकेशन होगा तो उसे रिमूव कर देगा, ठीक है। या जब आप यहाँ पे स्क्रीनिंग करेंगे, अगर आपके फ़ोन के अंदर यहाँ पे ये सेटिंग नहीं दिखा रहा है, लाल दिखा रहा है कटम कुटुम का, तो यहाँ पे जो सेटिंग है सेटिंग पे क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पे ये दोनों सेटिंग को ऑन कर दीजिएगा। जैसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पे जो हमारा देखिए हरा वाला दिखाई दे रहा है, आपको भी दिखाई देने लगेगा। तो आप अपने फ़ोन के अंदर ये पांचों सेटिंग कर लेते हैं तो आपका फ़ोन भी हैक नहीं होगा, ना आपका बैंक अकाउंट हैक होगा और आपका पूरा मतलब फ़ोन का सिक्योर रहेगा दोस्तों। तो अपने फ़ोन के अंदर Play Store के अंदर ये पांचों सेटिंग को इनेबल करना बहुत ही ज़रूरी है और जितना हो सके अपने फैमिली मेंबर को भी बताइए इसके बारे में, अपने फ्रेंड्स को भी बताइए। तो I hope दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक ले बाय बाय, टाटा, मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो में।